और अब बात करते हैं REWA की, जहां वन परिक्षेत्र से तेंदुपत्ता ठेकेदार इस्माइल खान निवासी अमेरती द्वारा पुरानी टीपी गलत तरीके से वर्ष 2017-18 के टीपी द्वारा 2022 के नए तेंदुपत्ता का परिवहन किया जाता है। वन विभाग द्वारा टीपी में इतना ज़्यादा समय दिया जाता है कि एक टीपी में कम से कम चार बार उत्तर प्रदेश में पत्ता परिवहन हो जाए, जबकि वन विभाग में नियम है कि तेंदुपत्ता रात्रि में परिवहन नहीं किया जा सकता है। जैस अमृति खटकरी मऊगंज कटरा में कम से कम दस हजार बोरा तेंदुपत्ता रखा है। एक विशेष समुदाय के लोगों के द्वारा उत्तर प्रदेश में तेंदुपत्ता ले जाकर बेचा जाता है। वन विभाग द्वारा टीपी जारी की जाती है। अगर विभाग इसमें ध्यान नहीं देता तो आने वाले समय में REWA के किसी भी समिति का तेंदुपत्ता ठेकेदार लेने में असमर्थ रहेगा, क्योंकि जिले के लक्ष्य से ज्यादा चोरी का तेंदुपत्ता रखकर लोग तेंदुपत्ता बाजार में जाकर बेच देते हैं। चूंकि इन्हें टैक्स नहीं देना पड़ता और ठेकेदार को टैक्स देना पड़ता है। वन मंडल अधिकारी को इसमें ध्यान देने की जरूरत है। तेंदुपत्ता ठेकेदारों ने प्रशासन से ठेका लेकर तेंदुपत्ता जंगलों से तुड़वाकर तेंदुपत्ता संग्रहण गोदाम में सारे पत्ते रख दिए गए हैं और वहां से लगातार तेंदुपत्ता ठेकेदार इस्माइल खान और वन विभाग के कुछ लोगों की मिली भगत से उन पत्तों को अवैध तरीके से बेचा जा रहा है। वन विभाग की उदासीनता और मिली भगत से अवैध तेंदुपत्ता विक्रय का कार्य करने वाले लोगों का मनोबल और बढ़ रहा है। अगर इस मामले में कार्यवाही नहीं होती तो यह अपराध और बढ़ता ही जाएगा।
समझे? गजब का।
हुआ क्या है जौन पिपराही पीछे वाला पिपराही वाला।
हाँ। ले।